वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूं कृष्णा और आप सभी का स्वागत करता हूं Abhyas online class के इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सेंट्रल टीईटी द्वारा एग्ज़ाम जो लिया गया था 2013 में, तो उसी के सॉल्वर्ड क्वेश्चन पेपर के माध्यम से हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे और किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे उसको इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, कुल डेढ़ सौ अंकों का प्रश्न होता है, डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाते हैं, तो अलग-अलग सेक्शन से दोस्तों तीस-तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगर पेपर एक की बात करें दोस्तों तो उसमें पर्यावरण से भी तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों मात्र पंद्रह क्वेश्चन पार्ट वन के माध्यम से। इसका दूसरा पार्ट भी आएगा दोस्तों, जिसमें हम लोग पार्ट टू में देखेंगे सोलह से लेकर के तीस प्रश्नों तक। तो इस वीडियो में मात्र हम पंद्रह क्वेश्चन देखने वाले हैं, पूरा डिटेल के साथ, संक्षिप्त उत्तर के साथ। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए और जो स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके दोस्तों नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि इसी तरीके का वीडियो मिलता रहेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ वो है दो हज़ार तेरह में पूछे गए प्रश्न का, सेंट्रल टीटी का। दोस्तों, इसके अलावा अब अगर आप कोई भी स्टेट लेवल का टीईटी तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उचित विकल्प को चुनिए। तो नीचे कथन दिया है दोस्तों, चार कथन दिया है ए बी सी डी। चलिए कथन को पढ़ लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम लोग आंसर देंगे ए बी सी डी में, ठीक है। चलिए पहला कथन है, हाथी गहरे पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि उसके शरीर को ठंडा मिलती है। बी बोल रहा है, अधिकांश हाथी दिन में लगभग दस घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। ऑप्शन सी कथन बोल रहा है कि तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग दो सौ ग्राम होता है। डी कथन बोल रहा है कि अधिकांश बच्चे हाथी का एक दिन में लगभग सौ किलोग्राम पत्ते या झाड़ियाँ खा लेते हैं। तो इस कथन के अकॉर्डिंग हमको ये बताना दोस्तों, ऑप्शन ए केवल एक और केवल चार सही है, सत्य कथन बताना है चूंकि हमें। तो बी ऑप्शन बोल रहा है केवल एक और चार, ऑप्शन सी बोल रहा है एक तीन और चार, और डी बोल रहा है केवल एक और दो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन सी एक तीन और चार। हमारा पहला है और तीसरा है और वही ये चौथा है, वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि अधिकांश हाथी दिन में लगभग दस घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं, ये कोई फिक्स नहीं है और इसमें अधिकांश भी बोल दिया है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, हमारा दूसरा कथन जो है गलत हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे विक-, उचित विकल्प चुनना है। प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पाठ्यपुस्तक अर्थात पर्यावरण की जो पाठ्यपुस्तक है उसमें कविताएं और कहानियां सम्मिलित करने का क-, क्या कारण है। हमारे पास पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों में साहित्य रुचि विकसित करना। ऑप्शन बी है विषय के अधिगम में आमोद प्रमोद प्रदान करना। ऑप्शन सी है मूल संकल्पनाओं के अधिगम में वृद्धि करना। ऑप्शन डी है विषय वस्तु को प्रस्तुत करने की नित्यचर्या और एकरसता को परिवर्तित करना, परिवर्तन करना। तो इस अकॉर्डिंग दोस्तों बताइए कि जो पर्यावरण की पुस्तक होती है उसमें कविताएं और कहानियाँ क्यों सम्मिलित की जाती है। तो इसका मेन रीज़न क्या है दोस्तों कि विषय में अधिगम में आमोद प्रमाद, प्रमोद को प्रदान करना। तो इसका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री ब्रेल लिपि के बारे में है दोस्तों। सिंपल सा प्रश्न है, आप बता दोगे। ब्रेल लिपि के बारे में नीचे दिए गए कथनों का अध्ययन कीजिए। क्या क्या कथन दिया है। पहला कथन है ब्रेल को मोटे कागज पर बिंदु उभरने वाले बिंदु बनाकर लिखा जाता है। दूसरा कथन है यह लिपि आठ बिंदुओं पर आधारित होता है। कथन तीसरा है बिंदुओं की पंक्तियों किसी नुकीले और जारों से बनाई जाती है। चौथा कथन है यह उभरे बिंदुओं पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है। आपको पता ही होगा ब्रेल लिपि को क्या होता है, हाथ से फेर करके पढ़ा जाता है। तो अकॉर्डिंग आंसर देख लेते हैं। हमारा पहला है एक तीन और चार, ऑप्शन बी है एक दो और चार, ऑप्शन सी है दो तीन और चार, ऑप्शन डी है एक दो और तीन। हम जानते हैं कि हमारा जो ब्रेल लिपि से हम लोग पढ़ते हैं वो हाथ से ही फेर करके पढ़ते हैं, तो हमारा चौथा है। तो चूंकि हमें पहला ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है, दूसरे में भी और तीसरे में, चौथे में नहीं दिख रहा है, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, ये चौथा ऑप्शन नहीं होगा। ठीक है, आपको पता ही होगा। इसके अलावा आप चेक कर सकते हो कि कौन कौन सा होगा। अगर हम लोग दूसरे की बात करें, ऑप्शन टू, ठीक है, कि यह विकल्प आठ बिंदुओं पर आधारित होता है, बिल्कुल नहीं, ठीक है, बिल्कुल गलत है। ये छः बिंदुओं पर आधारित होता है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी भी, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। ठीक है, उसी का अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें पहला, ठीक है, अगर ब्रेल को अगर हम लोग देखें, क्या बोले दोस्तों कि ब्रेल को मोटे कागज या उभरे हुए बिंदु पर लिखा जाता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा जो ब्रेल है ये तो दोस्तों लिखा ही जाता है। ठीक है, उभरे हुए बिंदु आधार पर, तभी तो उसको टच करके महसूस करके पढ़ा जा पाएगा। ठीक है, तो उसी तरीके से अगर हम लोग तीसरे की बात करें, ठीक है, तो हमारे को ये पता है कि हमारे पास पहला है और तीसरा है और चौथा सही है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, पहला तीसरा और चौथा कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ए ऑप्शन में, तो हमारा ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है फोर। इस वीडियो में हम मात्र पंद्रह क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लें। चलिए प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उचित विकल्प चुनना है।
कुछ जानवर जो है रात में जागते हैं, ये जानवर हर चीज़ों को काले एवं सफ़ेद रंगों से ही देखते हैं। ऑप्शन है बैंगनी व नीला, बी है हरा और पीला, तीसरा है काला और सफ़ेद और चौथा है लाल और संतरी। दोस्तों क्वेश्चन इसी तरीके से दिया था, उसी को ही मैं इसमें उठा करके आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, कि कुछ जो जानवर हैं वो रात में ही जागते हैं और जानवर जो है दोस्तों हर चीज़ को काले एवं सफ़ेद रंग में देखते हैं, अकॉर्डिंग दिया है ऑप्शन। और ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों सेंट्रल टीटी जो राइट आंसर जो इसमें लिया है ऑप्शन सी काला सफ़ेद, चूंकि प्रश्न में ही दिया हुआ है तो इसलिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने से के लिए सबसे उचित विकल्प चुनना है। कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, यह पक्षी हो सकता है। कौन सा पक्षी हो सकता है? चारों पक्षियों के नाम नीचे दिए हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग हमको बताना है। पहला है शकरखोर, दूसरा है कलचिड़ी, तीसरा है कौवा, पांचवा है फाख्ता। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कौवा, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव में जितने भी ऑप्शन है, क्या मुझे आप बता सकते हैं कि ये जो जानवर है, बाकी जानवर, ठीक है, सॉरी पक्षी, तो ये किस तरीके के पक्षी हैं, ठीक है। आप कौवा के बारे में तो जनरली तौर पर सभी जानते हैं, लेकिन शकरखोर, कलचिड़ी और फाख्ता के बारे में बहुत ही कम स्टूडेंट जानते हैं, तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे उचित विकल्प चुनना है। मृत सागर क्या है? मृत सागर के बारे में आपने जानना होगा कि मृत सागर क्या है। ऑप्शन देख लेते हैं। ऐसा सागर जिनका पानी जहरीला है, क्या मृत सागर का पानी जहरीला है? नहीं है। और हमको क्या बताना है? उचित विकल्प बताना है। ऑप्शन बी, ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है। हाँ नमकीन है। अन्य ऑप्शन देख लेते हैं। ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे तीव्र गति से आते हैं, बिल्कुल नहीं, यहाँ तो ज्वार भाटे बहुत ही कम गति से आते हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा? ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी, ऐसा सागर जिसमें जहाज चलाना खतरनाक हो सकता है। तो दोस्तों मृत सागर में जहाज चलाना बहुत ही सरल है, जबकि वहाँ पास आदमी जो है बिना जिसको तैरने भी नहीं आता है वो भी आसानी से तैर सकता है, ठीक है। तो ये भी कथन गलत हो जाएगा। तो अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। सिंपल से इसका आंसर आपको जरूर पता रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सबसे उचित विकल्प का चयन करना है। देखिए, शालिनी ने कक्षा चौथी विद्यार्थियों को विद्यालय केंद्र दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण का योजना बनाई है। नीचे दिए कथनों को कौन सा सामान्य निर्देश इस भ्रमण के लिए अप्रासंगिक है? तो जो अप्रासंगिक है उनको हमको टिक लगाना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं।
पहला दोस्तों, प्रदर्शन के समय अपनी शंकाओं के विषय में प्रश्न पूछना। ऑप्शन बी, अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना। ऑप्शन सी, बिना मुझे सूचित किए कहीं ना जाना। ऑप्शन डी, अपने साथ पेन व नोटपैड ले जाना। तो इसमें अप्रासंगिक जो कथन है उसको हमको ये बताना है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? अपना दिन भर का जो बस्ता है उसको लेकर के जाना। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? अप्रासंगिक है। इसको डील करने की ज़रूरत नहीं है, शायद आप इसको समझ ही चुके होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है एट, निम्नलिखित प्रश्नों में उत्तर देने के लिए उचित विकल्प चुनना है। कक्षा पाँचवीं की ई आई एस की पाठ्यपुस्तक अर्थात पर्यावरण की जो पाठ्यपुस्तक है, किसी पाठ में सोचिए और चर्चा कीजिए कि भाग में दिया गया कथन है। क्या कथन दिया हुआ है कि यदि आपके गांव व शहर में एक सप्ताह तक पेट्रोल व डीजल ना हो तो क्या होगा? इस कथन का उद्देश्य क्या है? आपके गांव या शहर में एक सप्ताह तक पेट्रोल या डीजल नहीं है तो इस कंडीशन में क्या होगा, आपको बताना है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील बनाना, बना सकते हैं। ऑप्शन बी देख लेते हैं, छात्रों का पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में मूल्यांकन कराना, ये भी हो सकता है। ऑप्शन सी देख लेते हैं, वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना है, ये भी हो सकता है। ऑप्शन डी, पेट्रोल और डीजल की कमी के बारे में जागरूक उत्पन्न करना। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोस्तों पूरे ऑप्शन सही है, लेकिन हमको एग्जैक्ट एक आंसर बताना है जो बिल्कुल सटीक हो, ठीक है। तो आपको समझ आ चुका होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कि वास्तविक जीवन में चिंताओं को सुलझाने समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की जो कुशलता है उसको बढ़ावा देना। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा दोस्तों? सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित प्रश्नों में उत्तर देने के लिए उचित विकल्प कौन सा है हमको बताना है। ईवीएस की कक्षा में जल का पाठ पढ़ाते समय अंजलि ने अपनी कक्षा में जल के विभिन्न स्रोतों और जल को संरक्षित करने के लिए व्यक्तिगत क्रियाओं कलापों का एक रोल प्ले आयोजित किया। इस क्रियाकलाप का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए, विद्यार्थियों को सार्वजनिक कुशलताओं में सुधार करना। ऑप्शन बी है, अधिगम की प्रक्रिया में एक रास्ता को जोड़ तोड़ना। ऑप्शन सी है, अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों का सक्रिय भाग लेना सुनिश्चित करना। ऑप्शन डी है, जल के स्रोतों के विषय में विद्यार्थियों के ज्ञान में वृद्धि करना। तो थोड़ा सा सोचिए दोस्तों कि इसमें जो है जल के संबंधित रोल प्ले किया जा रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग चार आंसर दिया गया है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसमें अधिगम की जो प्रक्रिया है, है ना, सिखाने की जो प्रक्रिया है, विद्यार्थियों का सक्रिय भागीदारी लेने के लिए सुनिश्चित करता है। रोल प्ले करना, सक्रिय भागीदारी, ठीक है, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं हम। निम्नलिखित में से सही कथन को चुनना है, ठीक है। प्रश्न कथन चार कथन दिया है, उस अकॉर्डिंग नीचे भी चार ऑप्शन दिया है, उसको बताना है। हमारा पहला कथन जो है दिया है, जिन जानवरों की बाहरी कान एवं शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं। ऑप्शन बी है, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते हैं वे अंडे देते हैं। ऑप्शन सी है कि जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते हैं वे अंडे बच्चे देते हैं, और जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वे अंडे देते हैं। तो हमको बताना है केवल ए और सी, केवल बी और डी, केवल बी और सी, केवल ए और बी। सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल ए और बी। मतलब जिसके बाहरी कान और शरीर में बाल होते हैं वो क्या होते हैं दोस्तों, बच्चे देते हैं। लेकिन जिनका शरीर से बाहर कान नहीं होता, अंदर में ही रहता है, ठीक है, और बाहर शरीर पर बाल नहीं होते हैं वे अंडे देते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी, अर्थात ऑप्शन डी जो है सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। निम्नलिखित में से उत्तर देने के लिए उचित विकल्प कौन सा है। नेहा कक्षा पांचवी में ईवीएस विषय में नीचे दी गई मूल्यांकों का तकनीकी का प्रयोग करती है, अर्थात कक्षा पांचवी में पर्यावरण की जो है तकनीक है उसका प्रयोग करती है। कथन दिया है हस्तसिद्ध क्रियाकलापों का मूल्यांकन, गृह कार्य मूल्यांकन, ऑप्शन सी है परियोजना कार्य मूल्यांकन, डी है मौखिक परीक्षा। तो इसमें मूल्यांकन देना है दोस्तों युगल अधिकतम, ठीक है। नीचे दी गई तकनीकों में से कौन सा युगल अधिक वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन दे सकता है। तो नीचे चार ऑप्शन कथन के अकॉर्डिंग दोस्तों हमें बताना है। दिया है पहला तीसरा, पहला चौथा, दूसरा चौथा, पहला दूसरा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला और चौथा, अर्थात हस्तसिद्ध क्रियाओं का मूल्यांकन करना और साथ ही साथ दोस्तों मौखिक परीक्षण करना, ये जो है बेस्ट हो जाएगा। ऑप्शन बी को राइट आंसर लिया गया था सेंट्रल टीटी के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला आंसर देख लेते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। नीचे दी गई कौन सा जानकारी एक आरक्षित रेल टिकट की जो से प्राप्त जानकारी है वो मिलती है। तो नीचे चार कथन दिया गया है तो उनमें से हमें बताना है, ठीक है, कि टिकट बुक करने का जो तारीख है और समय, यात्रा शुरू करने की तारीख और समय उसमें पता चल सकता है। ऑप्शन बी है कि डिब सॉरी कथन बी है कि डिब्बे का नंबर, बर्थ का नंबर और किराया, ये भी उसमें से देखा जा सकता है। ऑप्शन सी है यात्रा करने वाले का नाम व पता देखा जा सकता है। ऑप्शन डी अंतिम स्टेशन पर पहुंचने की तारीख और समय देखा जा सकता है, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग चारों कथनों में से राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल ए बी और डी, केवल A B C D, A B D, sorry E option इसमें नहीं है, ठीक है। तो हमको बताना है दोस्तों कौन सा होगा, कमेंट करके फास्ट बताइए।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option B, A B C D. तो इसमें सभी जानकारियाँ आपको ये रिजर्वेशन के जो टिकट होते हैं उसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन जनरली तौर पर दोस्तों आप बहुत सारे देखे होंगे कि यात्रा करने वाले का जो नाम है और पता है उसमें अंकित नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, ठीक है, तेरह है, निम्नलिखित प्रश्नों में से उत्तर देने के लिए उचित विकल्प चुनना है। क्वेश्चन है, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा, मुझे मेरी माँ एवं मुझे और मेरी माँ को दोनों सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारे खाने की इच्छा होती है हम पास के किसी होटल में जाकर लिंग हुंग फेन खाते हैं। यह छात्र कहीं का हो सकता है। यह जो छात्र है कहीं का हो सकता है। कहाँ का हो सकता है दोस्तों? असम, हांगकांग, उड़ीसा या अरुणाचल प्रदेश। तो दोस्तों आप जानते हो कहाँ ज़्यादा सांप खाया जाता है? हांगकांग, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। भारतीय संस्कृति में इसे जो है दोस्तों पूरी तरीके से निषेध बताया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तर देने के लिए उचित विकल्प चुनना है। कक्षा तीसरी के विद्यार्थियों को भोजन का पाठ पढ़ाते समय अंजलि भोजन संबंधी जो आदतें हैं उसकी सांस्कृतिक क्षेत्रीय विविधता पर विशेष ध्यान देती है, देना चाहती है। नीचे दिए गए अधिगम अवसरों में किसके द्वारा विद्यार्थियों को वांछित जानकारी दी जा सकती है? तो नीचे चार ऑप्शन दिया है दोस्तों, जिसमें से वांछित जानकारी उनको दे सकती दिया जा सकता है। पहला है कि विभिन्न क्षेत्रों संस्कृतियों के भोजन को दर्शाने वाले चार्ट का उपयोग करके उसका व्याख्यान करके। ऑप्शन बी है कि विभिन्न क्षेत्रों संस्कृतियों के विद्यार्थियों से उनके घरों में खाए जाने वाले भोजन को मंगाकर प्रदर्शित करना और सहपाठियों में उसके संरचनाओं का आदान प्रदान करना। ऑप्शन सी, पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकार के भोजनों के विषय में दी गई जानकारी की ओर विस्तृत व्याख्या करना। ऑप्शन डी, किसी बाहरी भोजन बनाने वाले व्यावसायिक एजेंसी को आग्रह करके विभिन्न क्षेत्रों संस्कृतियों के भोजन का प्रदर्शन करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जिसमें भोजन से संबंधित जानकारी को हमको बताना है स्टूडेंट को अधिगम के माध्यम से, ठीक है, अधिगम ही कराना है उनको, तो किस तरीके से होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बहुत सिंपल सा प्रश्न था ये, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विभिन्न क्षेत्रों संस्कृतियों के जो है विद्यार्थियों से उनके उनके घर से आप बनवाइए, उसके बाद उसको मंगवाइए, उसके बाद सहपाठियों के बीच संरचनाओं का जो है आदान प्रदान कीजिए, आसानी से जो है अधिगम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर देने के लिए उचित विकल्प जो है चुनना है। प्राथमिक स्तर की जो अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में होनी चाहिए, अर्थात एक अच्छा इंग्लिश पर्यावरण का जो पाठ्यचर्या है उसमें होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पाठ के अंत में अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना। ऑप्शन बी है अपने आसपास को खोजने के अवसर प्रदान करना। ऑप्शन सी है संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या पर अधिक एकाग्र करना। ऑप्शन डी है पर्दों की यथार्थ परिभाषा पर अधिक बल देना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी, ठीक है, अपने आसपास की खोजने के अवसर प्रदान करना, इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि जो है अन्य चीज़ें हैं, अगर आप अभ्यास करोगे तो बच्चे जो है ज़्यादा अभ्यास तो करेगा, लेकिन क्या हो जाएगा, कुछ क्षण पश्चात भूल जाएगा। क्या पता अभ्यास करने के चक्कर में जो पढ़ाया गया है वही भूल जाए, ठीक है। संकल्पनाओं की विस्त-, अगर विस्तृत व्याख्या करोगे तो सिर्फ व्याख्यान उस समय इंपॉर्टेंट नहीं होता प्राथमिक स्तर पर, ठीक है, क्योंकि बच्चे जो है सिर्फ व्याख्यान को समझते हैं लेकिन उसके बाद पूरी तरीके से भूल जाते हैं, उनके दिमाग में कुछ रहता नहीं है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें पर्दों की यथार्थ परिभाषा पर अधिक बल दोगे तो सिर्फ परिभाषा है दोस्तों, बच्चे को समझ नहीं आता है, ठीक है। तो अपने आसपास की खोज के अवसर प्रदान करोगे तो बच्चे आसानी से सीख जाएगा। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने देखा दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम मैं लाऊंगा उसमें पार्ट टू में, जिसमें सोलह से लेकर के तीस तक के जितने भी प्रश्न हैं उसको मैं क्लियर कराने की कोशिश करूंगा। वीडियो काफ़ी लंबा ना हो जाए इसलिए दोस्तों मैं इसको डबल पार्ट में ला रहा हूं, ठीक है। इसके अलावा जो है आप पेडालॉजी, बाल विकास, हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स और सोशल साइंस, साइंस का भी आप वीडियो देख सकते हो, मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हो दोस्तों। वहाँ पर पहले से ही ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, पब्लिश हो चुका है, आप चेक कर सकते हो। और साथ ही साथ मैथमेटिक्स के प्रैक्टिस के लिए मैथ्स का ट्रिक जो है प्लेलिस्ट बना हुआ है उसको भी चेक कर सकते हो। इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए मेरे टेलीग्राम group Abhyas online class search कीजिए, ज्वाइन कीजिए। वहाँ से दोस्तों इसके फाइल सेक्शन में जा करके आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, जो चीज़ समझ नहीं आया उसको भी पूछ सकते हो। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर लें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए सेक्शन के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।